Best graphic card 2023। आप गेमर हो, एडिटर हो, ग्राफिक डिजाइनर हो, सबके लिए best graphics card बताऊंगा दस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार के बजट में। ये इंटरनेट पे दी बेस्ट वीडियो है जिसमें मैं स्ट्रेट अवे आपको एक graphics card रिकमेंड करूंगा जिसको आप डायरेक्टली परचेज कर लो instead of wasting your time. एक चीज ध्यान रखना, AMD के graphics card Gaming के लिए तगड़े होते हैं और एनवीडिया के graphics card ओवरऑल प्रोडक्टिविटी के लिए, दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते। दस हजार का बजट है और आपको तगड़ी Gaming करनी है, AMD Radeon RX 6400 से बेस्ट चॉइस आपको पूरे मार्केट में नहीं मिलेगी दस हजार के बजट में। सारी डिटेल आपकी स्क्रीन पे है। इसमें चार जीबी की D D R six memory आपको देखने को मिल जाती है, PCI 4.0 पे काम करता है और मिनिमम पावर सप्लाई की रिक्वायरमेंट 350 वॉट है। एक डिस्प्ले पोर्ट है और एक HDMI port है। एक ध्यान रखने वाली बात है कि इसमें हार्डवेयर एनकोडर डिकोडर नहीं देखने को मिलता है, तो बहुत अच्छी एडिटिंग तो बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। एक्सियल फैन कूलिंग सिस्टम आपको देखने को मिल जाता है जिससे आप तगड़ी Gaming कर पाओगे और ये graphics card आपको दस हजार के बजट में ऑनलाइन ऑफलाइन आराम से मिल जाएगा। दस हजार के ऊपर मत खरीदना। बजट आपका फिफ्टीन थाउजेंड है और आप गेमर हो, प्रोडक्टिविटी टास्क के लिए नहीं बता रहा हूँ, तो AMD Radeon RX 6500 XT one of the best choice आपके लिए होनी चाहिए गेमर्स के लिए। इसमें आपको चार जीबी की D D R six memory आपको देखने को मिल जाती है जिसकी मेमोरी बैंडविड्थ one forty four GB per second है और PCI 4.0 को सपोर्ट करता है। इसके लिए पावर रिक्वायरमेंट थोड़ी सी कम है, 300 वॉट की। इसमें भी डुअल एक्स कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, एक डिस्प्ले पोर्ट है, एक HDMI port है। इसमें भी हार्डवेयर एनकोडर डिकोडर नहीं देखने को मिलता है, तो आपकी वीडियो एडिटिंग वगैरह प्रोडक्टिविटी टास्क बहुत स्लो होंगे। इसकी बेस्ट बाय अप्रॉक्स 14,000 के आसपास है, डेफिनेटली कंसीडर करना गेमर्स के लिए। 15,000 के बजट में अगर आप प्रोडक्टिविटी टास्क देखना चाहते हो जिसमें आपकी थोड़ी अच्छी सी Gaming भी हो जाए और आपके सारे वीडियो एडिटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग जैसे टास्क भी हो जाए, तो Nvidia GTX 1650 को जरूर कंसीडर करना, बट तेरह हजार के बजट में। बहुत तगड़ा graphics card है, अभी भी पॉपुलर है, do consider it. बीस हजार का बजट है तो Nvidia GTX 1660 Super को जरूर कंसीडर कर लेना। ऑल्दो 2019 में लॉन्च हुआ था और आज भी बहुत पॉपुलर graphics card है ये। Six GB D D R six memory के साथ आता है, तीन सौ छत्तीस जीबी पर सेकेंड की मेमोरी बैंडविड्थ आपको देखने को मिलती है, PCI 3.0 के सपोर्ट के साथ है, समझ गए होगे पुरानी जनरेशन है। मिनिमम पावर रिक्वायरमेंट 450 वॉट की है। डुअल 90 mm कूलिंग फैन आपको देखने को मिल जाते हैं और हाई एफपीएस Gaming को ये सपोर्ट करता है। एक डिस्प्ले पोर्ट है, एक HDMI port है और एक DVI port भी आपको देखने को मिल जाता है। इसकी प्राइस बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होती है, बट बेस्ट प्राइस जो मेरे हिसाब से होगी वो सेवेंटी टू एट्टी थाउजेंड होगी। इस बजट के आसपास ही इसको कंसीडर करना, अदरवाइज दूसरे graphics card हैं जो इससे ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको निकाल के दे सकते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड एक और graphics card आपको मिल जाता है, Intel Arc A seven five zero. हाँ मैं जानता हूँ इंटेल ने रिसेंटली अपने graphics card लॉन्च करना शुरू करा है, बट काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, specially after updates. One of the recommended graphic card है जो आप कंसीडर कर सकते हो। Eight GB D D R six RAM आपको मिल जाती है, पांच सौ बारह GB per second memory bandwidth आपको मिलती है, including PCI 4.0। Minimum power requirement थोड़ी सी ज्यादा है, 550 वॉट की। Ray tracing and adaptive syncing आपको देखने को मिल जाती है और मल्टी फॉर्मेट कोडेक इंजन भी आपको देखने को मिलता है, जिसका आपको बेनिफिट प्रोडक्टिविटी टास्क में मिलेगा। एक डिस्प्ले पोर्ट है, एक एचडीएमआई पोर्ट है। इसको आराम से इक्कीस हजार के आसपास बहुत आराम से खरीद सकते हो और डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो इंटेल की तरफ से। और इसमें कई और अपडेट आएंगी जिससे इसका परफॉर्मेंस और अच्छा एनहेंस हो सकता है। इक्कीस हजार के ही बजट में आपको प्योर गेमिंग के लिए AMD Radeon RX 6600 मिल सकता है, इसको भी कंसीडर कर सकते हो। This is great for gaming. और अगर आपको बैलेंस्ड Graphics Card चाहिए इक्कीस हजार के बजट में तो एनवीडिया RTX 2060 को भी कंसीडर कर सकते हो। ये बैलेंस्ड है, प्रोडक्टिविटी टास्क भी आपके अच्छे से हो जाएंगे और आपकी गेमिंग भी ठीक ठाक करा देगा। पच्चीस हजार के अंदर एनवीडिया RTX 3060 को आज भी बीट कर पाना बहुत मुश्किल है। इसमें बारह जीबी की आपको DDR6 मेमोरी आपको देखने को मिल जाती है, जिसमें तीन सौ साठ जीबी पर सेकंड की मेमोरी बैंडविड्थ है। कोडा स्कोर 3584 है और PCI इंटरफेस 4.0 पे काम करता है और मिनिमम पावर रिक्वायरमेंट 550 वॉट की है। विंड फोर्स 2X कूलिंग सिस्टम मिल जाता है जो कि आपकी गेमिंग वगैरह के लिए ना बहुत ज्यादा इनफ है। हाई एफपीएस गेमिंग को ये सपोर्ट करता है। दो डिस्प्ले पोर्ट है, दो एचडीएमआई पोर्ट है, तो टोटल चार मॉनिटर आप आराम से कनेक्ट कर पाओगे। और तेईस से चौबीस हजार के बजट में one of the best graphic card है जिसको आप कंसीडर कर सकते हो। छब्बीस से सत्ताईस हजार के बजट में आपको the best gaming graphic card अगर आपको चाहिए ना तो AMD Radeon RX 7600 के बराबर प्रोसेसर आपको नहीं मिलेगा। इसका गेमिंग परफॉर्मेंस ना 3060 Ti से आप कंपेयर कर सकते हो, जो कि आपको पैंतीस छत्तीस हजार में मिलेगा। तो आप समझ लो। Eight GB D D R six memory है आपकी, four seventy six point nine GB per second का मेमोरी बैंडविड्थ आपको मिल जाती है। PCI इंटरफेस 4.0 पे काम करता है और मिनिमम पावर रिक्वायरमेंट 500 वॉट की है। डुअल एक्स कूलिंग टेक्नोलॉजी आपको मिल जाती है और रेडियन एंटी लैग का सपोर्ट है। तीन डिस्प्ले पोर्ट आप कनेक्ट कर पाओगे, एक एचडीएमआई पोर्ट कनेक्ट कर पाओगे, टोटल चार मॉनिटर इससे कनेक्ट कर सकते हो और आराम से इसको छब्बीस से सत्ताईस हजार के बजट में बहुत आराम से खरीद सकते हो। डेफिनेटली इसको कंसीडर करना one of the best choice है गेमिंग के लिए। अभी भी अगर कंफ्यूजन है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड अगर आपका बजट है गेमिंग Graphics Card के लिए तो आर एक्स 7600 से बेस्ट चॉइस आपको मिल ही नहीं सकती। पच्चीस हजार के अंदर ओवरऑल बैलेंस Graphics Card चाहिए तो Nvidia RX 3060, Nvidia RTX 2060 को डेफिनेटली कंसीडर कर लेना। प्योर गेमिंग के लिए AMD Radeon RX 6600 को जरूर कंसीडर करना इस बजट में। और एक बैलेंस्ड और नया टाइप का आपको Graphics Card चाहिए तो Intel Arc A750 को कंसीडर कर सकते हो। अठारह हजार के बजट में Nvidia GTX 1660 Super से बेस्ट चॉइस आपको नहीं मिलेगी पूरे मार्केट में अभी भी। और पंद्रह हजार के बजट में बेस्ट गेमिंग के लिए Radeon RX 6500 XT या ओवरऑल Nvidia GTX 1650 को डेफिनेटली कंसीडर करना। और दस हजार के बजट में गेमिंग के लिए Radeon RX 6400 से best Graphics Card आपको नहीं मिलेगा। अगर अभी भी कोई क्वेरी है प्लीज कमेंट।